नमस्कार मेरे बगतो आप सब का स्वागत करते हैं आपके चैनल प्राचीन मंतरा राइशया में आज मैं आपके लिए प्राचीन काल का वो टोटका लेकर आया हूँ जिसकी मदद से बगतो आप अपनी जिंदगी में बड़ी से बड़ी प्रावबर सॉल्ब कर सकते हैं समय रहते अपने शत्रों का शर्वनाश कर लीजिए, समय रहते अपने शत्रों से बचाव के लिपाए कर लीजिए, फायदे मंद सावित होगे, आपके काम बन जाएंगे, करना क्या होगा आपको जो करना है वो आपको बता रहा है वो मैं आपको बता रहा हूँ धिहान से सुनिए கो बिमार करनेगा बहुत बिमार करनेगा मैं तोट का बता रहा हूँ, आपको डुश्मन बिस्तर पर पड़ जाएगा, इतना बिमार हो जाएगा कि आकरकार वो से भी घबराना पड़ेगा, कि ये मेरे साथ बन क्या रहा है, तो मेरी आज की इस वीडियो को ध्यान से सुनिए, समझिए, इस्तेमाल बाद में कीजिए, क्योंकि इस्तेमाल करना, ना करना आपकी चोतिय, सुनना आपको दिहान से है, कि करना कैसी होगा, उसके बाद सोचना कि करें या ना करें, क्योंकि बहुत आसान टोटका है, कारगर है, रिजल्ट भी देगा, तो आपको दिहान से सुनना होगा, अगर पहली बार पहुँच करें इस उपाय को कीजिएगा ताकि आपको बढ़ाता हूं आपको जो उपाय तरीका बनाना होगा वो आपको बता रहा हूं तो सबसे पहले आपने नाम लिखना होगा अपने दुश्मन का लाल मिरच के उपर उसके बाद आपको क्या करना होगा मैं आपको क्रिया बता देता हूँ जैसे आप लाल मिरच पर नाम लिखेंगे उसके बाद आपने इस लाल मिरच को अपनी लाल कपड़ें मांग लें आप जिस सत्रु से प्रेशान है उसके घर के बाहर से गुजरते हुए अपने शत्र के घर के बाहर से गुजरते हुए आपने इसे लिए जाकर वक्त को क्या करना होगा जैसी है आप इसे लिए जाकर सम्शान में जाएंगे आपने एक मंत्र बोलना होगा अम्द्राद्रेद्रो शत्रू विनाश्काए नम्ह इस मंत्र को बोले वक्त हो यह मंत्र कारगर भी है और इस अफल नाइक भी है आपका काम बनेगा इस मंत्र को आपने एक जार बार बोलना होगा एक जार बार इस मंत्र को बोलने के बाद आपने वो लानमेर चाक में जला देनी है जिसके साथ आपका शत्रू भी बिमार पढ़ना शुरू हो जाएगा और आप देखते रह जाएंगे काम बन जाएगा असान क्रियाश की लुपाय बता है एक बार इस्तेमाल करके चुरूर देखे सौल करने के लिए हम ब्रेट से ले कराते लेंगे आप हमें कोल करके बता सकते अक्ति को जड़ से ख़सके जड़ से हुई समじखे फिर वापीस नहीं आती अगर अधूरी चीज़ें करते हैं तो आपकी समख्षया बढ़ जाती है मत्तो तो चलिए आगे बढ़ते हैं आपको बताते हैं आपको बताएंगे ने तरी के आज की स्वीडियो में इतना ही दन्यावाद